हेलो दोस्तों, welcome to PWOnlyIAS। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे सीसेट के रिगार्डिंग कुछ बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एंड उसके साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस क्वेश्चंस। देखिए, आप सभी जानते हो बहुत सारे स्टूडेंट्स को सीसेट से काफ़ी एक तरह का डर लगता है, तो इस पर्टिकुलर सीरीज से हमारी यही कोशिश है कि एक जो डर है ना उसको हम कहीं ना कहीं खत्म कर पाएँ और कॉन्स्टेंटली हम जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको सीखते रहें एंड साथ में साथ उनकी अच्छे से प्रैक्टिस भी साथ साथ करते रहें। अगर देखिए बात करेंगे ना यूपीएससी 2023 की, तो चाहे आप बात कर लो यूनिट डिजिट की या बात कर लो रिमाइंडर वाले क्वेश्चंस की, ऐसे तीन क्वेश्चंस हमें देखने को मिले। ठीक है, तो आज के सेशन में हम इसी के पीछे का कॉन्सेप्ट देखने की कोशिश करेंगे कि कैसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं एंड साथ साथ इनको फिर सॉल्व भी करेंगे। इसी तरह का एक क्वेश्चन हमें यूपीएससी 2021 में भी देखने को मिला था, तो उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर भी अच्छे से करेंगे कि कैसे इसको भी सॉल्व किया जा सकता है, राइट। तो ये हमारा एजेंडा रहेगा, कॉन्सेप्ट डिस्कशन इसके पीछे का एंड साथ साथ इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं। जैसा कि आप सभी ने देखा होगा 2023 का यूपीएससी सीसेट का एग्जाम काफ़ी टफ था। काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे भी थे जो काफ़ी रैंडम यूपीएससी ने हमसे पूछे। अब ऐसे टाइम के ऊपर हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम भी अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा सुदृढ़ करें। इसी सारे इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए हमने लॉन्च किया है यूपीएससी सीसेट माएस्ट्रो 2024। अब यहाँ पर आपका जितना भी सिलेबस है, quant, reasoning, data interpretation, reading comprehension, ये सारे कंपोनेंट्स आपके यहाँ पे प्रिपेयर करवाए जाएंगे और साथ ही साथ इसकी यहाँ पर प्रॉपर प्रैक्टिस भी होगी। सर वो कैसे? देखो, मंडे, वेंसडे, फ्राइडे आप सभी की क्लासेस होंगी, उसी तरह से ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे बेसिकली ऑल्टरनेट डेज के ऊपर आपकी प्रैक्टिस चलेगी। तो पूरी तरह से आप अच्छे से रेडी हो पाओगे इस एग्जाम को देने के लिए। बाकी सारी फीचर्स जैसे आप देख भी सकते हो, ठीक है, आपको फुल लेंथ टेस्ट भी मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस भी मिलेगा। तो ये कोर्स स्टार्ट हो रहा है 24 जुलाई से। आप ऑनलाइन माध्यम में भी इसको ज्वाइन कर सकते हो, साथ ही साथ हम इस पर्टिकुलर कोर्स को ऑफलाइन में भी आप ज्वाइन कर सकते हो, हमारा जो पटेल नगर में आपको जो सेंटर मिलेगा। तो डेफिनेटली नीचे कमेंट्स में मैं इसका लिंक भी पिन कर दूंगा, तो वहां पर जाकर आप इस पर्टिकुलर कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। देखिए, मान लीजिए ना आपको किसी नंबर को डिवाइड करना है, मान लो कि 22 को मैं डिवाइड कर रहा हूँ 6 के साथ, ठीक है, तो 6 3 ज़ार आप जानते हो 18 होता है और 4 बचता है आपका यहाँ पे रिमाइंडर, ऐसा ही होता है। तो यहाँ पर एसेंशियली बना क्या, ये 22 को आप ऐसा भी तो लिख सकते हो, 22 is equal to six into three plus four। कहने का मीनिंग क्या, ये रहा आपका 6, ये रहा आपका 3 और प्लस रिमाइंडर। तो जो एक नंबर होता है ना, तो नंबर को आप ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हो a into B plus remainder, ठीक है, ये सभी चीज़ें आपको पता होंगी। अब जब हम बात करते हैं ना रिमाइंडर की कि क्या बच गया उसको बोला जाता है।
अब एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। जैसे मान लो मैं आपसे पूछता हूँ कि भैया जैसे ट्वेंटी टू बाई सिक्स का ही है, इसका रिमाइंडर क्या है, तो आपने फटाफट मुझे बता दिया कि सर फोर है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं आपसे पूछता हूँ, लेट्स से कोई नंबर लेते हैं, let's say four ninety eight plus seven three two, और इसको मैं बोलता हूँ कि मान लो सेवन से आप डिवाइड कर रहे हो, इसका आप रिमाइंडर करो, तो होगा क्या, आप लोग क्या करोगे, इसको पहले सम करोगे, ठीक है, फिर आप सेवन से इसको डिवाइड कर दोगे, आपका रिमाइंडर आ जाएगा। ये बात भी बिल्कुल ठीक है, पर रिमाइंडर में ना एक प्रॉपर्टी होती है जिसका नाम क्या होता है, एडिटिव प्रॉपर्टी। सर कहने का मीनिंग क्या, कहने का मीनिंग ये है कि पहले ना आप सिर्फ 498 बाई सेवन कर लो। जैसे मान लो आपने 498 बाई सेवन किया, इसका आप करके डिवाइड करोगे, रिमाइंडर आएगा वन, ठीक है सर, इतने पार्ट का रिमाइंडर वन आया। फिर आप ये दूसरा वाला हिस्सा 732 बाई सेवन का रिमाइंडर निकाल लो। जब आप 732 बाई सेवन का करोगे तो इसका कितना आएगा, ठीक है, आई थिंक इसका रिमाइंडर आ जाएगा आपका फोर आ जाएगा, ठीक है ना। तो फोर रिमाइंडर इसका आया, वन रिमाइंडर इसका आया, और बीच में क्या था, प्लस, तो बस सिंपली इसको प्लस कर दो, one plus four by seven तो बना फाइव बाई सेवन, तो इसका रिमाइंडर क्या आ जाएगा, पाँच। कहने का मीनिंग क्या था, रिमाइंडर में एडिटिव प्रॉपर्टी होती है, ज़रूरी नहीं कि आपको इसको भी ऐड करो इसको भी ऐड करो, नहीं, आप पहले इस वाले का सिर्फ, मतलब इतने सिर्फ एक सेकेंड, सिर्फ मान लो इतने वाले हिस्से का आपने रिमाइंडर निकाल लिया, ठीक है, 498 को 7 से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल लिया, उसी तरह से 732 को 7 से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल दिया, बीच में था प्लस तो आपने प्लस किया, अकॉर्डिंगली आपका रिमाइंडर निकला, that will be the answer, ठीक है। तो ये एडिटिव प्रॉपर्टी थी, कई बार काम आ जाती है, ठीक है। उसी तरह से एक होती है इसकी मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी, अब ये बड़ी काम की है। सर जैसे कि एग्जाम्पल दीजिए, बिल्कुल देंगे एग्जाम्पल। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप नोटिस करो कि आपके पास कोई नंबर है, let's say thirty five multiply by forty two multiply by fifty five, ठीक है, और आपसे पूछा है कि इसका भैया आठ से रिमाइंडर करके बताओ क्या होगा। अब तरीका तो यही है, आप इसको पहले मल्टीप्लाई करोगे thirty five into forty two into fifty five, फिर जो प्रोडक्ट बनेगा उसको आप आठ से डिवाइड करने की कोशिश करोगे तो आपका रिमाइंडर मिल जाएगा आपको। पर देखो पहले तो मल्टीप्लिकेशन काफ़ी बड़ी हो जाएगी इसकी, ठीक है, फिर डिवीजन करने में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो यहाँ पर आप सिंपली पता क्या करो, आप पूरे कर पूरे को मल्टीप्लाई करो ही मत। सर तो क्या करें, आप पहले थर्टी फाइव को चेक करो, थर्टी फाइव का देखो आठ से क्या रिमाइंडर आ रहा है, थर्टी फोर को सर मैं फाइव एट से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर आएगा थ्री, ठीक है, एट फोर या थर्टी टू प्लस तीन बचा तो थ्री यहाँ पर रिमाइंडर आ गया। फिर आप आओ फोर्टी टू में, फोर्टी टू को डिवाइड करो आठ से, तो फोर्टी टू को सर आठ से डिवाइड करूंगा, एट फाइव ज़ार फोर्टी, तो दो रिमाइंडर आ गया, ठीक है ना, तो दो रिमाइंडर इस केस में आ गया। उसी तरह से फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव क्या होता है, ठीक है, eight six are forty eight plus seven तो फिफ्टी फाइव, तो सात रिमाइंडर इस केस में आ गया। और बीच में था सबके मल्टीप्लाई, तो बीच में हमने डाल दिया मल्टीप्लाई, तो सिंपल बस इतना निकाल लो। तो ये क्या बना, three into two into seven, three into two is six, six into seven is forty two, तो ये बना फोर्टी टू बाई एट। और फोर्टी टू बाई एट का रिमाइंडर क्या होता है, एट फाइव ज़ार फोर्टी, बचा दो रिमाइंडर।
तो टेक्निकली ना इस प्रोडक्ट को हमें निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी, हमें सीधा पता लग गया कि इसका रिमाइंडर दो है। हमने पहले इसको देख लिया, इसको देख लिया, इसका रिमाइंडर देख लिया एंड उनको बीच में मल्टीप्लाई कर दिया एंड अकॉर्डिंगली हम अपने आंसर तक पहुंच गए। तो इसको बोलते हैं क्या, मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी भी हमें रिमाइंडर में देखने को मिल जाती है। I hope ये भी आप समझ गए होंगे, ठीक है। अभी ना सिर्फ समझा रहा हूँ, क्वेश्चन अभी कराऊंगा ना तो आप देखोगे कैसे इनको इंप्लीमेंट करेंगे। एक तीसरी चीज़ और होती है, उसको बोलते हैं हम क्या, negative remainder. Sir negative remainder का मतलब क्या, सिंपल एग्जांपल देते हैं। जैसे मान लो 55 की हम बात कर रहे थे, 55 को जब मैं 8 से डिवाइड करता हूँ तो क्या आता है रिमाइंडर? सर रिमाइंडर आता है 7, ठीक है ना, एट सिक्स आर फोर्टी एट प्लस सात बचे तो सेवन रिमाइंडर। अब 56 को जब मैं 8 से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर कितना आएगा? सर ये तो पूरा पूरा डिवाइड कर गया, एट सेवन और फिफ्टी सिक्स, तो रिमाइंडर इस केस में तो जीरो आएगा। अब देखो 55 का रिमाइंडर आ रहा है सेवन, फिफ्टी सिक्स का आ रहा है जीरो, ये इससे एक ही तो पीछे जा रहा है। तो एक्चुअल में ना मैं इसको सेवन ना लिख के मैं इसको माइनस वन भी तो लिख सकता हूँ, क्योंकि जीरो से मैं एक पीछे तो जाना है, ठीक है। फिफ्टी सिक्स का रिमाइंडर जीरो था तो फिफ्टी फाइव का क्या हो जाएगा, माइनस वन। मैं आपको समझाता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल आप एक नंबर लेके चलो, आप इस तरह से नंबर ले रहे हो fifty five into fifty five into fifty five divided by eight, ठीक है। इसका रिमाइंडर बताओ, तो आप मुझे सिंपली बोलोगे सर फिफ्टी फाइव बाई एट का रिमाइंडर होता है सेवन, तो seven into seven into seven कर लेंगे बाई एट, और इसका क्वेश्चन जो कैलकुलेशन निकलेगा उसको हम अकॉर्डिंगली आठ से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल लेंगे, ठीक है। पर मैंने जैसे बताया ना फिफ्टी सिक्स का रिमाइंडर होता है जीरो, तो उसके एक पीछे यानी कि फिफ्टी फाइव का रिमाइंडर हम मान के चलते हैं माइनस वन। तो आप सिंपली ना इस पर्टिकुलर चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हो, minus one into minus one into minus one divide by eight, ठीक है। अब इससे क्या हुआ, इससे अकॉर्डिंगली आपकी कैलकुलेशन बच गई। आंसर क्या है आपका, माइनस वन बाई एट, इनको मल्टीप्लाई करोगे तो रिमाइंडर क्या बनेगा, माइनस वन थोड़ी रिमाइंडर हो सकता है, माइनस वन की वैल्यू क्या होएगी, सेवन होएगी, तो एक्चुअल में इसका रिमाइंडर सेवन ही आएगा। इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हो। मैं आपको एक ना एग्जाम्पल लेके चलता हूँ, जैसे हाँ जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, लेट्स से एक नंबर है नाइन की power one thirty one divide by five. मैं आपसे पूछता हूँ सर इसका रिमाइंडर क्या है। अब इस केस में आप या तो सोचो कि कैसे इसको करेंगे, या फिर आप देखो टेन को मैं क्या लिख सकता हूँ, मतलब ten is equal to five into two, मतलब रिमाइंडर जीरो होता है टेन के केस में। तो नाइन के लिए क्या होगा, मतलब अगर मैं नाइन को फाइव से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर या तो फोर होगा, या फिर ये फोर के अगला नंबर क्या है फाइव, तो रिमाइंडर इसको मैं माइनस वन भी तो लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो एक्चुअल में ये कुछ और नहीं बना, ये माइनस वन की पावर वन थर्टी वन बन गया है, और माइनस वन की पावर वन थर्टी वन आप करोगे तो ये दरअसल में माइनस वन ही आएगा, ठीक है ना। और माइनस वन बाई फाइव का रिमाइंडर क्या आ जाएगा, फोर। तो डायरेक्टली आपने इसका बतने इतने बड़े नंबर का आंसर बता दिया कि इसका आंसर आएगा फोर। कैसे लिख रहे हैं सर, देखो टेन, टेन को अगर मैं फाइव से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर जीरो आता है, ठीक है ना। और नाइन को अगर मैं फाइव से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर फोर आता है। अब इसको मैं फोर ना लिख के क्या लिख रहा हूँ, मैं इसको माइनस वन लिख रहा हूँ, क्योंकि मैं देखो रिमाइंडर कहाँ से चेक करना है, पाँच से चेक करना है, तो चार रिमाइंडर है तो चार को मैं माइनस वन भी लिख सकता हूँ इस केस में। अगर ऐसे नंबर होता मान लो सेवनटीन बाई सिक्स। अब सेवनटीन बाई सिक्स का रिमाइंडर या तो आप पाँच लिख दो या फिर पाँच के बाद और इसको आप लिख सकते हो माइनस वन, क्योंकि अट्ठारह बाई छः का रिमाइंडर तो जीरो आता है, उसके पीछे जा रहे हैं ना, तो उसका रिमाइंडर माइनस वन लिख सकते हैं। इस तरह से सोलह बाई छः का रिमाइंडर या तो आप चार लिख सकते हो या उसको कह सकते हो माइनस दो। गेटिंग द पॉइंट? इस तरह से आप रिमाइंडर सोच सकते हो। अब चलो आओ इस क्वेश्चन पे आओ, या पहले इस क्वेश्चन को छोड़ो, पहले आप इस क्वेश्चन को टैकल करो। इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? यहाँ क्या कह रहा है कि what is the remainder if two की power one ninety two is divided by six. अब इसको समझते हैं। देखो करने के कई सारे तरीके हो सकते हैं, पर एक तरीका तो ये हो गया आपका। मान लो यहाँ पर ना आपको साइक्लिसिटी ढूंढनी पड़ेगी। सर साइक्लिसिटी कैसे? जैसे आप एग्जाम्पल लेके चलो, पहले आप चेक करो टू की पावर वन, ठीक है, इसको आप सिक्स से डिवाइड करो तो क्या बना, टू की पावर वन का बाई सिक्स का रिमाइंडर बताना मुझे, रिमाइंडर बचा दो, ठीक है, दो बाई छः ही हुआ। इसी तरह से टू का स्क्वायर का रिमाइंडर बाई सिक्स जब करोगे तो टू का स्क्वायर होता है फोर, फोर बाई सिक्स का रिमाइंडर बचा फोर। इसी तरह से टू का क्यूब का बाई सिक्स करोगे, टू की पावर थ्री एट बाई सिक्स बचा दो, टू की पावर फोर बाई सिक्स यानी कि सिक्सटीन बाई सिक्स, इसका रिमाइंडर आया चार। अब आप चीज़ नोटिस कर रहे हो, पहले रिमाइंडर दो आ रहा है, फिर चार, फिर दो, फिर चार, फिर अगला नंबर चेक करोगे, फिर दो, फिर चार, फिर दो, फिर चार। कहने का मीनिंग क्या है, यहाँ पर एक ना हमें साइकिल बनता हुआ देखने को मिल रहा है, बेसिकली एक साइक्लिसिटी देखने को मिल रही है। सर कितने की साइक्लिसिटी? साइक्लिसिटी है दो की, ठीक है, दो चार दो चार दो चार दो चार, ऐसे दो दो के साइकिल बन रहे हैं ना। तो बस हमें टू की पावर वन नाइन्टी टू चेक करना है, हमें बस ये देखना है कि टू की पावर वन नाइन्टी टू के कॉरस्पॉन्डिंग क्या चीज़ आ रही है। तो हम क्या करेंगे, हम टू की पावर वन नाइन्टी टू बेसिकली या फिर वन नाइन्टी टू को क्या करेंगे, इस दो से डिवाइड कर देंगे। सर दो से ही क्यों डिवाइड किया? क्योंकि हमारा साइकिल दो दो का बन रहा था ना, साइकिल दो दो का बन रहा था, तो वन नाइन्टी टू को अब जब आप दो से डिवाइड करोगे तो अकॉर्डिंगली आपको क्या देखने को मिलेगा, अकॉर्डिंगली आप देखने को मिलेगा ये तो पूरा डिवाइड हो जाता है इससे, ठीक है, या फिर ये इवन नंबर है। तो जब भी आप देखो, जब भी इवन पावर चल रही हैं, जब भी बेसिकली या फिर जो रिमाइंडर आपका जीरो आ रहा है टू के पावर वन नाइन वन नाइन टू को टू से डिवाइड करने के ऊपर, तब आपका रिमाइंडर क्या आता है, चार आता है, ठीक है। तो इस केस में भी आंसर क्या आएगा, चार ही आएगा, ठीक है ना। तो बड़ा ही सिंपल आंसर था, साइक्लिसिटी के माध्यम के बेसिस के ऊपर आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अब मान लो ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने, ये भी 2023 का ही है। यहाँ क्या पूछा है, यहाँ पूछा है फाइव सेवन टू फोर टू की पावर क्या है, nine into seven into five into three into one. इसका आपको यूनिट डिजिट पूछी हुई है। अब दरअसल मैंने यूनिट डिजिट भी ढूंढना उतना ही ईजी है जितना रिमाइंडर ढूंढना है। सर वो कैसे? देखो सिर्फ उसने ना आखिरी डिजिट पूछी हुई है, आखिरी डिजिट, यूनिट डिजिट पूछी है, यानी कि आखिरी डिजिट पूछी हुई है, तो आखिरी डिजिट का इंपैक्ट सिर्फ किसके आएगा, सिर्फ और सिर्फ आपकी जो यूनिट डिजिट है सिर्फ उसका ही तो इंपैक्ट आएगा। तो टेक्निकली मुझे सिर्फ टू की पावर देखनी है, बाकी चीज़ें उतनी इंपॉर्टेंट है ही नहीं। यहाँ आप चाहे आगे सौ आगे लगा दो ना, उसका फर्क नहीं पड़ रहा, यहाँ फर्क सिर्फ टू का ही पड़ेगा, क्योंकि टू हमारी यूनिट प्लेस पे है, तो यूनिट डिजिट के अंदर वही कॉन्ट्रीब्यूट करेगा। तो अब देखो मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूँ कि मुझे टू की ये पावर का कॉन्ट्रीब्यूट देखना है कि उसकी यूनिट डिजिट क्या आती है। तो nine into seven into five into three into one, ये बताओ क्या होता है, nine into seven sixty three, sixty three into five Three one five, three one five into three, ठीक है, ये बन गया आपका नाइन फोर्टी फाइव। तो टू की पावर ये बनेगा नाइन फोर्टी फाइव, ठीक है। अब सिंपली एक काम करना है हमें, अब चेक करो टू की पावर वन क्या होता है। टू की पावर वन का यूनिट डिजिट क्या आती है टू, टू का स्क्वायर का यूनिट डिजिट क्या आता है फोर, टू की पावर क्यूब का यूनिट डिजिट क्या आता है एट, टू की पावर फोर का यूनिट डिजिट क्या आता है, अब देखो सोलह होता है टू की पावर फोर, यूनिट डिजिट क्या होगा सिक्स, ठीक है, आखिरी डिजिट बतानी है बस। टू की पावर फाइव जब मैं गया तो बना थर्टी टू, थर्टी टू मतलब यूनिट डिजिट इज टू, टू की power six unit digit is what sixty four होता है, तो ये हो गया फोर। अब यहाँ देखो रेपिटेशन आई टू फोर एट सिक्स, फिर से टू फोर, आगे कंटिन्यू करोगे तो एट सिक्स आएगा। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ सर साइकिल बनती हुई दिख रही है मुझे। सर कितने कितने की साइकिल है, ये साइकिल सर चार की बन रही है, है कि नहीं, चार चार की साइकिल है, बिल्कुल सही बात है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, हम बस पावर को उठाएंगे, नाइन फोर्टी फाइव को उठाया, उसको डिवाइड किससे करेंगे, चार से करेंगे। क्यों चार से क्यों किया, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, अब आपका जो साइकिल था वो चार चार का था। तो जैसे ही हमने किया, अब इसका रिमाइंडर बताओ मुझे क्या होगा। सर रिमाइंडर आएगा इसका, रिमाइंडर आ जाएगा इसका वन आ जाएगा। तो वन रिमाइंडर आया। सर वन रिमाइंडर होने का मतलब क्या, वन रिमाइंडर होने का मतलब ये, ठीक है, जीरो होता तो कहीं ना कहीं आपका फोर वाला आता, रिमाइंडर वन आया तो ये वाला केस होगा, क्योंकि इस केस में वन है। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, जो यूनिट डिजिट देखने को मिलती है दैट इज टू, ठीक है। तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा, option number A, two is the correct answer. तो सिंपली क्या करना है, सिंपली साइकिल देखा, साइकिल से देखा कि क्या रिमाइंडर आ रहा है, जो रिमाइंडर आ रहा है, जैसे इस केस में वन आया था तो ये रहा वन आपका इस केस में यहाँ पे, तो अकॉर्डिंगली उसके सामने यूनिट डिजिट कौन सी थी, टू थी, तो ये हमारा अकॉर्डिंगली आंसर हो गया, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन, ठीक है। आगे एक और क्वेश्चन देखो, ये रहा हमारा क्वेश्चन, ठीक है, इसको तो बहुत आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, ज़्यादा मुश्किल होनी नहीं चाहिए, ठीक है। इसको बताओ, देखो इस केस में क्या पूछा है, सिंपल सा कि रिमाइंडर क्या होगा, 85 into eighty seven into eighty nine into ninety one into ninety five by into ninety six by hundred. ये पूछा है कि इस केस में रिमाइंडर क्या होगा। इस केस में तो कोई लॉजिक नहीं लगेगा, सिंपल सी चीज़ है। आप नोटिस करो, ये हंड्रेड को आप कोशिश करो किसी से कट करने की, जैसे फॉर एग्जांपल आप इसको फाइव से कट कर सकते हो, ये five into seventeen is eighty five, ये बना आपका फाइव इंटू ट्वेंटी इज हंड्रेड, ठीक है। ये फिर से यहाँ से कट जाएगा, five into nineteen is ninety five, five into four is twenty, ठीक है। और ये फोर देखो, ये फोर इससे कट जाएगा, four into fourteen, four into sorry twenty four is ninety six. अब ये तो देखो नीचे कुछ बचा ही नहीं, ये तो पूरा पूरा कट गया इससे। तो जब पूरा पूरा कट गया तो क्या आएगा रिमाइंडर, रिमाइंडर तो ऑब्वियसली जीरो ही आएगा। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन हमने आज करने की कोशिश करी है। अब एक ना एक लॉजिक यहाँ पे मैं थोड़ा और ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया वैसे, ठीक है, हम इसको देख चुके हैं, पर इसको ना एक और तरीके से मैं आप, आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे इसको देखना एक बार, ये क्या पूछ रहा था, टू इंटू टू की power one ninety two by six. हमने इसको देखा ना साइक्लिसिटी के माध्यम से कैसे सॉल्व कर सकते हैं, वो हमने देखा। पर आप नोटिस करो मैं सिक्स को कैसे लिख सकता हूँ, सिक्स को ऐसा भी तो लिख सकता हूँ टू इंटू थ्री, बिल्कुल लिखा जा सकता है, है कि नहीं। टू सिक्स क्या होता है, टू इंटू थ्री। अब ऐसा भी तो हो सकता है मैं टू को एक टू को यहाँ से एक टू का काट दूँ, है कि नहीं, तो टू की पावर क्या बन जाएगा, one ninety one by three बन जाएगा। बट ध्यान में रखना, जब भी हम किसी चीज़ को ऐसे काटते हैं ना रिमाइंडर वाले केस में, तो आखिर में उसको मल्टीप्लाई ज़रूर करते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, टू को एक टू को काट दिया ना, तो टू की पावर one ninety one by three की हमने वैल्यू निकालनी है, पर टू से काटा है तो मैंने टू को अलग लिख दिया क्योंकि आखिर में हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसका भी आप रिमाइंडर निकाल सकते हो। अब कई तरीके हो सकते हैं, या तो इसकी साइक्लिसिटी निकाल लो, या फिर आपको देखो, आप जानते हो कि इसका नेगेटिव रिमाइंडर क्या बनेगा। याद करो, अगर थ्री को आप डिवाइड करते हो थ्री से, रिमाइंडर आता है जीरो, तो टू को अगर थ्री से डिवाइड करोगे तो या तो रिमाइंडर टू आएगा या आएगा माइनस वन। तो मैं इसको ऐसा भी तो लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, माइनस वन की power one ninety one by three लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता? बिल्कुल लिख सकता हूँ सर। तो माइनस वन नाइन्टी वन की पावर वन नाइन्टी वन ये क्या बना, minus one by three. Minus one by three का रिमाइंडर क्या हुआ, रिमाइंडर आएगा इसका टू ही तो आएगा, ठीक है। माइनस वन को आप थ्री से डिवाइड करोगे या फिर माइनस वन को आप टू भी लिख सकते हो, तो टू टू आएगा इसका रिमाइंडर। पर ध्यान रखना टू अभी तक यहाँ इसका रिमाइंडर आया है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था टू यहाँ पे जो काटा था ना आपने, उसको मल्टीप्लाई भी तो करना है, तो टू इंटू टू करोगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा फोर। तो ऐसे भी आप सॉल्व कर सकते हो। तो नेगेटिव रिमाइंडर से ना कई बार आपका जो क्वेश्चन होता है थोड़ा आसान हो जाता है, बस ये बात होती है। Getting the point. अब देखो 2021 का ये क्वेश्चन था, वैसे तो आप ट्राई करो, मुझे एक बार कोशिश करो वीडियो पॉज करने की, मुझे कमेंट्स में बताओ इसका क्या आंसर आएगा। अब चलो इसको भी एक बार सॉल्व कर ही लेते हैं। यहाँ क्या पूछा है, थ्री की पावर टू ज़ीरो वन नाइन को जब आप टेन से डिवाइड करोगे तब वहाँ पर क्या रिमाइंडर आएगा, ये हमसे पूछ रहा है। तो बहुत सिंपल है, हम साइक्लिसिटी ढूंढने की कोशिश करते हैं। जैसे थ्री की पावर वन को आप डिवाइड करो टेन से तो रिमाइंडर आता है आपका थ्री। थ्री का स्क्वायर को टेन से डिवाइड करो यानी कि नाइन बाई टेन को डिवाइड करोगे तो यहाँ रिमाइंडर आएगा नाइन। थ्री के क्यूब को आप टेन से डिवाइड करोगे ये बना ट्वेंटी सेवन बाई टेन, यहाँ बना आपका रिमाइंडर सेवन। थ्री का पावर फोर को आप टेन से डिवाइड करोगे ये बना एट्टी वन बाई टेन, ये बन गया वन। अब आगे ना इसकी साइक्लिसिटी रिपीट होगी, जैसे थ्री की पावर फाइव टू फोर्टी थ्री होता है तो उसको टेन से डिवाइड करोगे ये बना थ्री, फिर अगला नंबर आएगा नाइन। तो यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो थ्री नाइन सेवन वन, फिर से थ्री नाइन आने लग गया। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक साइकिल दिखा, बिल्कुल दिखा। सर कितने कितने का साइकिल है, ये चार चार का साइकिल है, three nine seven one three nine seven one, ऐसे करते करते ये रिपीट होता जा रहा है, है कि नहीं। तो साइकिल बना सर चार का। अब ऐसे कैसे साइकिल चार का बन गया, फिर हम क्या करेंगे, ये पावर लेंगे टू ज़ीरो वन नाइन, इसको किससे डिवाइड करेंगे, हमारे साइकिल से, साइकिल है चार का, ठीक है ना। अब आप जानते हो जब कोई इसी नंबर को हम चार से डिवाइड करते हैं हमें सिर्फ रिमाइंडर देखना होता है, तो अगर हम सिर्फ आखिरी दो डिजिट भी देख लेंगे ना हमें वहीं से रिमाइंडर मिल जाएगा जब फोर से डिवाइड करते हैं। या तो आप सिंपल रिमाइंडर निकाल लो, देखिए दो हज़ार उन्नीस को चार से डिवाइड करो तो आप नोटिस करोगे नाइनटीन बाई फोर, ये रिमाइंडर आएगा इस केस में तीन, रिमाइंडर तीन आया।
तो हम कहाँ जाएंगे, यहाँ पे, ये रहा तीन हमारे पास, थ्री की पावर थ्री, ठीक है। ये रिमाइंडर तीन का, यहाँ पे तीन था तो तीन के सामने हमारी रिमाइंडर कौन सा था, ये था सेवन। तो आंसर क्या बन जाएगा, option number C seven is the correct answer. क्या देखा, सिंपली साइकिल देखा, साइकिल को मतलब पावर थी, साइकिल से डिवाइड किया, उसका रिमाइंडर देखा, जो रिमाइंडर आया वो अकॉर्डिंगली उसको कॉरस्पॉन्डिंग हमने देखी कौन सी पावर थी, उस पावर के कॉरस्पॉन्डिंग जो रिमाइंडर था वही हमारा आंसर होगा। तो इस तरह से यहाँ पे इसका सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी सेवन। तो देख रहे हो सिमिलर कॉन्सेप्ट्स हैं, एक तो साइकिल ढूंढने का और कहीं ना कहीं हम जो नेगेटिव रिमाइंडर्स को भी यूज़ कर सकते हैं ताकि अपनी कैलकुलेशन को थोड़ा आसान बना पाएँ। तो तीन क्वेश्चन सी सेट 2023 में और एक क्वेश्चन 2021 में हमें इस सेम कॉन्सेप्ट पे देखने को मिला था। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो काफ़ी ईजी होते हैं, ठीक है। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किया होता तो डेफिनेटली ये सारे क्वेश्चन हम बना सकते थे। I understand 2023 का पेपर मुश्किल था, काफ़ी मुश्किल था, बट कुछ क्वेश्चन डेफिनेटली हम अच्छे से कर सकते थे जो हमारा टाइम भी बचा सकते थे, जैसा कि इस केस में हमने ये तीन क्वेश्चन देखे, ठीक है। तो I hope आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ आया होगा। आप ये जो लेक्चर है अपने फ्रेंड्स के साथ भी डेफिनेटली आप शेयर कर सकते हो जिनको ना सी सेट में दिक्कत आती है। बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ ना कि सी सेट से थोड़ा डरते हैं, एक्चुअली कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी नहीं होती तो कई बार डर लगता है। यूपीएससी ने थोड़ा लेवल भी टफ किया है, बट हमें भी अपनी तैयारी को उस तरह से ही तैयार रहना चाहिए, हमें भी अपनी तैयारी उस हिसाब से ही करनी चाहिए। तो मेक श्योर आप भी इसको फॉलो करते रहिए, अपने फ्रेंड्स को भी बताइए इसके बारे में, ताकि आप अच्छे से इस पर्टिकुलर एग्जाम को क्लियर कर पाओ, ठीक है friends. This it for this video, keep working hard, good bye and good luck.